आज हमारा बही खाता तथा लेखा शास्त्र कक्षा बारह, book keeping and accountancy UP board की ये बुक है विजयपाल सिंह की, और इसमें आज से हम शुरू करने चल रहे हैं चैप्टर सेकंड साझेदारी का, साझेदारी भाग दो, नए साझेदार का प्रवेश, partnership two, admission of new partner. New partner का जो प्रवेश होता है, एंट्री होती है, उसके कुछ कारण होते हैं। आखिर क्या कारण है जिसकी वजह से एक साझेदारी फर्म में एक नए साझेदार का प्रवेश होता है? इसके कारण यहाँ पर लिखे हुए हैं। व्यापार का विकास करने के लिए अधिक पूंजी की आवश्यकता हो और वर्तमान साझेदार उसे दे सकने में असमर्थ हों। इसका मतलब होता है यदि नए पार्टनर के द्वारा हम नए साझेदार को भर्ती करेंगे, नया साझेदार आएगा तो पूंजी भी लेकर के आएगा और उसकी पूंजी आने से व्यापार में विकास की गति तेज होगी, और क्योंकि वर्तमान साझेदारों के पास पूंजी की कमी है इसलिए वो नए साझेदार को भर्ती करना चाहते हैं। दूसरा है व्यापार के प्रबंध और संचालन के लिए किसी योग्य, कुशल अथवा अनुभवी व्यक्ति की आवश्यकता हो, यानी जब पुराने साझेदारों में अनुभवहीनता हो, कुशलता में कमी हो या उन्हें ऐसा लगता हो कि हम व्यापार करने में योग्य साबित नहीं हो रहे हैं, तो ऐसी परिस्थिति में किसी अन्य सकुशल और अनुभवी साझेदार को भर्ती किया जाता है और इस प्रकार से उसकी आवश्यकता की कमी महसूस होती है तो नए साझेदार का प्रवेश करना वाजिब होता है, जरूरी हो जाता है। तीसरा पॉइंट है किसी प्रसिद्धि एवं प्रभावशाली व्यक्ति को साझे में सम्मिलित करके फर्म उसके प्रभाव अथवा अच्छे संबंधों का लाभ प्राप्त करना चाहती है। इसका मतलब हुआ यदि कोई मशहूर व्यक्ति है उस इलाके या क्षेत्र में, यदि उसको साझेदार बनाया जाता है तो उसके प्रसिद्धि का, उसके मशहूर होने का फायदा इस फर्म को भी मिल सकता है। तो ऐसी परिस्थिति में नए साझेदार का प्रवेश करना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि पुराने साझेदार अपनी प्रसिद्धि नहीं बना पा रहे हैं, तो नए साझेदार का प्रवेश हो रहा है क्योंकि वह प्रसिद्ध है, मशहूर है, और उसको भर्ती करने के बाद, उसको प्रवेश देने के बाद साझेदारी और अच्छी तरह से विकसित होने लगेगी। किसी वृद्ध साझेदार के अवकाश ग्रहण तथा अथवा मृत्यु के कारण उसके स्थान पर नए साझेदार के प्रवेश की आवश्यकता होती है। अगर कोई साझेदार पुराना हो गया है, बूढ़ा हो गया है, बीमार रहता है, अचानक उसकी मृत्यु हो जाती है, तो ऐसी परिस्थिति में साझेदारों में कमी पड़ जाती है। देखभाल के लिए कमी पड़ सकती है, अन्य कारणों से भी कमी पड़ सकती है, तो ऐसी दशा में भी नए साझेदार का प्रवेश कराया जा सकता है। किसी पुराने अनुभवी और कुशल प्रबंधक को प्रोत्साहन देने अथवा उसकी योग्यताओं का अधिक लाभ प्राप्त करने के लिए यदि कोई ऐसा व्यक्ति है जिसे मैनेजमेंट में यानी प्रबंध व्यवस्था में बहुत अधिक कुशलता हासिल है और वह बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस होल्डर यानी अनुभवी है, तो उसकी इस प्रकार की योग्यताओं को हम लाभ उठाना चाहें तो उसको साझेदारी में अगर हम प्रवेश करा देते हैं तो उसकी योग्यताओं का अधिक से अधिक लाभ प्राप्त किया जा सकता है। तो ये पांच ऐसी परिस्थितियां हैं, पांच ऐसे कंडीशंस हैं जिसमें हम एक नए साझेदार को पुराने साझेदारी में प्रवेश कराते हैं, यानी वो आवश्यकता की परिस्थिति यही है जिसके अंदर हम एक साझेदार को प्रवेश कराते हैं। सवाल ये होता है कि नया साझेदार आता है तो उसको हम प्रॉफिट में किस प्रकार से हिस्सा देंगे, क्या उसे बराबर का हिस्सेदार बनाएंगे या पुराने साझेदार लोग अपने हिस्से में से बराबर हिस्सेदारी करेंगे या अपने हिस्सों में से कुछ भाग ए, कुछ भाग बी, कुछ भाग सी इस प्रकार से भुगतान करेंगे। आखिर लाभ हानि के बंटवारे का क्या तरीका है, किस प्रकार से हम नए अनुपात की गणना करेंगे। तो आइए अब इसके न्यूमेरिकल की ओर चलते हैं। यहाँ पर आप देखेंगे प्रश्न संख्या एक यानी क्वेश्चन नंबर वन आपकी स्क्रीन पर मौजूद है। आ, बा और सा एक फर्म में साझेदार हैं, पाँच तीन दो के अनुपात में लाभ हानि विभाजित करते हैं। उन्होंने दा को एक बटे पाँच भाग के लिए साझेदार बनाया। निम्न दशाओं में साझेदार का नया लाभ विभाजन यानी वितरण अनुपात ज्ञात कीजिए। दा ने अपना हिस्सा, यहाँ कंडीशन चालू हो गई है, दा ने अपना हिस्सा सब साझेदारों से उनके लाभ वितरण अनुपात में प्राप्त किया।
दूसरा पॉइंट है द ने अपना हिस्सा समान अनुपात में सब साझेदारों से प्राप्त किया। तीसरा पॉइंट है द ने अपने हिस्से का आधा भाग आ से और आधा भाग बा से प्राप्त किया। तो ये तीन प्रकार के सवाल पूछे गए हैं। पुराना अनुपात ए बी सी का पाँच तीन दो है और शर्तों के मुताबिक वह एक बटे पाँच का हिस्सेदार बनेगा। तो पहली कंडीशन में और दूसरी कंडीशन में और तीसरी कंडीशन में हमने परिस्थितियों को आपको बताया है। अब हम इस सवाल को सॉल्यूशन में चलते हैं। सबसे पहले हम क्वेश्चन नंबर वन लिखेंगे, Admission of a new partner. ये हमारा चैप्टर है, आज से शुरू हो रहा है। बारीकियों को ध्यान में रखते हुए आप इसके हर स्टेप को ध्यान से देखेंगे। सबसे पहले हम ओल्ड रेशो लिखेंगे। ओल्ड रेशो यानी पुराना अनुपात, जो कि पाँच तीन दो है। कंडीशन नंबर वन, जब डी ने यानी दा ने अपना हिस्सा या यूं कहिए अपना भाग सब साझेदारों से उनके लाभ विभाजन अनुपात में प्राप्त किया, उनके लाभ विभाजन अनुपात में प्राप्त किया। तो कंडीशन हमारे सामने लिखी जा चुकी है। सबसे पहले जो मिस्टर डी है, डी का हिस्सा एक बटे पाँच भाग है, हम लेंगे मान लिया let total share, total share of the firm equal to one. मान लिया पूरे फर्म का जो हिस्सा है वह वन है। रिमेनिंग शेयर, रिमेनिंग शेयर यानी रिमेनिंग यानी शेष भाग, एक में से एक बटे पाँच को घटा देंगे तो पाँच एक कम पाँच, पाँच में से एक घटाया तो चार बटे पाँच हुआ।
जब यहाँ पर शेष भाग चार बटे पाँच हो गया है तो अब इस चार बटे पाँच की मल्टीप्लाई इन तीनों में होगी। इसका मतलब ये हुआ कि जो भी फर्म में कमाई होगी वह वन हुई, उसमें से न्यू पार्टनर का हिस्सा निकल गया, तो जो बचा हुआ है वह सभी पुराने साझेदार लोग उसमें से अपना हिस्सा लेंगे। इसका मतलब ये है एज न्यू शेयर, ए का नया हिस्सा क्या होगा, चार बटे पाँच की मल्टीप्लाइकेशन पाँच बटे दस में करेंगे, पाँच तीन आठ दो दस, तो पाँच बटे दस हुआ। इस प्रकार से इसकी मल्टीप्लाई होगी। इसको कैलकुलेट करेंगे तो पाँच चौक बीस, पाँच दहम पचास, इसका मतलब हुआ बीस बटे पचास हुआ। इसको और छोटा करेंगे लेकिन सबकी कैलकुलेशन करने के बाद, ताकि बराबर का इनके अंदर डिनोमिनेटर यानी अंश और हर में हर बराबर होना चाहिए, वह भी आप समझेंगे कैसे। बीज न्यू शेयर यानी बी का नया भाग चार बटे पाँच इंटू बी का हिस्सा है तीन बटे दस, तो तीन बटे दस से मल्टीप्लाई होगी तो ये होगा बारह बटे पचास। इसके बाद सीज न्यू शेयर, सी का नया हिस्सा चार बटे पाँच इंटू दो बटे दस, तो ये होगा आठ बटे पचास। जो डी है वह एक बटे पाँच भाग के लिए आ रहा है। तो अब हम इसको छोटा करेंगे, एक बार और काटेंगे तो ये दो से कटेगा, उसके बाद ये नहीं कट पाएगा। दो का काटेंगे, दो दहम बीस और दो यहाँ पचास को दो से भाग करेंगे तो पच्चीस आएगा। और अगर बारह को भाग करेंगे, दो छंग बारह छः और पचास को पच्चीस आएगा। यहाँ पर भी चार और यहाँ पर पच्चीस आएगा। इसका मतलब ये हुआ कि अब ये इसके आगे नहीं कट सकता है। अब क्योंकि सबके नीचे पच्चीस आया है तो यहाँ पर भी पच्चीस नीचे आना है। तो अगर इसके नीचे पच्चीस लाना होगा, यानी यहाँ पर हमें पच्चीस चाहिए, तो हम पच्चीस को इस पाँच से भाग करेंगे और देखेंगे आखिर कौन सी संख्या है जिससे इसमें गुणा करके ये नंबर आता है। तो 25 को 5 से भाग करेंगे तो पाँच पंजे पच्चीस यानी पाँच आया। इसका मतलब है पाँच से गुणा करेंगे तो पच्चीस आएगा। तो पाँच से हम नीचे भी गुणा करेंगे और उसी पाँच से ऊपर भी करेंगे, इस बात का ध्यान रखेंगे, तब ये पाँच बटे पच्चीस हो जाएगा। अब सबके नीचे पच्चीस आ चुका है, यहाँ पर भी पच्चीस, यहाँ पर भी, यहाँ पर भी और यहाँ पर भी। तो अब इसका अनुपात सही हो चुका है दस, छः, चार और पाँच। यहाँ पर हम लिखेंगे न्यू रेशो यानी कि नया अनुपात दस, छः, चार और पाँच, ये हमारा जवाब है। अब इसको मिलाने पर पता चलता है कि यहाँ पर आ भाग का आंसर दस, छः, चार, पाँच है। अब हम दूसरे पॉइंट पर ध्यान देंगे। दूसरा पॉइंट है दा ने अपना हिस्सा समान अनुपात में सब साझेदारों से प्राप्त किया। इस पॉइंट को आप इग्नोर नहीं करेंगे, ध्यान से समझेंगे। अगर दा ने सब साझेदारों से अपना हिस्सा अगर समान अनुपात में प्राप्त किया है तो आखिर हम इसको किस तरह से कैलकुलेट करेंगे, आइए उसको देखते हैं। कंडीशन नंबर दो अप्लाई करेंगे यहाँ पर। सेकंड, जब दा ने अपना हिस्सा सब साझेदारों से, सब साझेदारों से समान अनुपात में प्राप्त किया, ये हमारी दूसरी कंडीशन है। तो अब आपने क्वेश्चन का वह पार्ट पढ़ा है जो हमारे क्वेश्चन का हिस्सा है। अब इसका सॉल्यूशन, ओल्ड रेशो जरूर लिखिए, पाँच, तीन और दो, और डी का भाग भी लिखिए, एक बटे पाँच भाग है। डी ने कहा मैं अपने हिस्से को तीन भागों में बांटूँगा और प्रत्येक भाग इन तीनों से अलग-अलग लूँगा, यानी कि ये अपने हिस्से का तीन भाग बराबर का करेगा और हर भाग इन तीनों से अलग-अलग वसूलेगा, यानी कि इनसे ही अपने हिस्से की कैलकुलेशन मांग रहा है। तो यहाँ पर पहले हम लिखेंगे इक्वल शेयर, यानी बराबर का हिस्सा ऑफ डी। डी का बराबर का हिस्सा अगर हम करेंगे तो इसे तीन से डिवाइड करेंगे तो एक बटे तीन से मल्टीप्लाई, मतलब इसको मल्टीप्लाई करेंगे अगर हम एक बटे तीन से, इसका मतलब हुआ कि हमने एक बटे पाँच के तीन टुकड़े कर दिए। तो एक एक कम एक, पाँच तिया पंद्रह, एक बटे पंद्रह हम ए से लेंगे, एक बटे पंद्रह ही बी से लेंगे, एक बटे पंद्रह ही सी से लेंगे। तो यहाँ पर लिखेंगे एज न्यू रेशो, यानी आ का नया भाग। तो आ का पुराना कितना है, आ का पुराना है पाँच बटे दस, इसमें से घटाएँगे एक बटे पंद्रह। तो इनका जो एलसीएम है यानी लघुत्तम, लघुत्तम का मतलब है इन दोनों की मल्टीप्लाई हम करेंगे गिनतियों में तो ऐसा नंबर मिलना चाहिए जो दोनों से कट जाए। जैसे हमने लिया पंद्रह दूनी तीस, तो तीस एक ऐसा नंबर है जो दस से भी डिवाइड हो जाएगा, यानी दस तिया तीस हो जाएगा। तो हम यहाँ पर लघुत्तम लेंगे तीस, दस तिया तीस, तीन पंजे पंद्रह, माइनस पंद्रह दूनी तीस, दो एक कम दो, पंद्रह में से दो निकाल देंगे तो तेरह बचेगा, यानी ये तेरह बटे तीस हो गया। इसी प्रकार से हम बी का भी हिस्सा निकालेंगे। बीज न्यू रेशो, बी का हिस्सा है तीन बटे दस, बी का हिस्सा तीन बटे दस है, इसमें से हम यही एक बटे पंद्रह भाग माइनस करेंगे तो तीस लघुत्तम होगा, दस तीन तीस, तीन तीन नौ। हमने यहाँ क्या किया, हमने दस को इस तीस से, तीस में दस से डिवाइड किया, दस तीन तीन आया तो तीन को हमने पाँच से मल्टीप्लाई किया, यहाँ रखा पंद्रह, ऐसे पंद्रह दूनी तीस, दो आया, दो की एक से मल्टीप्लाई किया, दो एक कम दो, माइनस कर दिया। वही काम यहाँ भी करेंगे। दस तिया तीस, तीन आया, तीन की मल्टीप्लाई तीन से करेंगे ऊपर तो तीन तिया नौ, माइनस लगाइए क्योंकि माइनस है। पंद्रह दूनी तीस, दो एक कम दो, तो नौ में से दो गए तो कितने आएंगे, सात बटे तीस। ये बी का नया हिस्सा हो गया। सीज न्यू शेयर यानी न्यू रेशो, यहाँ रेशो या शेयर कुछ भी लिख सकते हैं। सीज न्यू रेशो या सीज न्यू शेयर, यानी शेयर यानी हिस्सा, हिस्सा यानी कितने अनुपात में उसको मिल रहा है तो रेशो। तो दो बटे दस है मिस्टर सी का पुराना हिस्सा, इसमें से वही एक बटे पंद्रह माइनस होगा, इसमें भी लघुत्तम इनका तीस होगा। दस तीन तीस, तीन दूनी छः माइनस पंद्रह दूनी तीस, दो एक कम दो, तो ये कितना हुआ, छः में से दो को घटाएंगे कितना आएगा, चार बटे तीस। अब सबके नीचे तीस आ गया। जो डी है, डी का हिस्सा एक बटे पाँच है, इसमें हम किसकी मल्टीप्लाई करें कि नीचे तीस आ जाए, तो हम तीस से यानी तीस के अंदर पाँच का डिवाइड करेंगे, पाँच छंग तीस छः आया, उस छः से ही मल्टीप्लाई नीचे और ऊपर करेंगे। तो इसका मतलब ये हुआ कि अब ये हो गया छः बटे तीस, तो अब सबके नीचे तीस आ चुका है। यहाँ तेरह बटे तीस, सात बटे तीस, चार बटे तीस, छः बटे तीस, तो इसका मतलब हुआ तेरह सात चार छः इसका अनुपात है। तो जो न्यू रेशो निकला है, नया अनुपात तेरह सात चार और छः ये है। आंसर चेक करते हैं, तेरह सात चार छः, यहाँ है तेरह सात चार छः, बिल्कुल सही जवाब। सी पार्ट में बोला है कि द ने अपना हिस्सा, अपने हिस्से का आधा आ से और आधा भाग बा से प्राप्त किया। ये वाली कंडीशन आप सोल्व करने चल रहे हैं कि मिस्टर जो डी आ रहे हैं उन्होंने अपने ही हिस्से के दो टुकड़े कर दिए हैं, आधा ए से लेंगे और आधा बी से लेंगे, लेकिन सी से नहीं लेंगे, इस बात को ध्यान रखेंगे। कंडीशन नंबर थर्ड डालेंगे, जब द ने अपना आधा भाग आ से तथा आधा भाग बा से प्राप्त किया, ये कंडीशन नंबर सेकंड है। अब इस कंडीशन में ओल्ड रेशो हम रखेंगे पहले पाँच तीन और दो, डी का भाग रखेंगे एक बटे पाँच, ये हमारा क्वेश्चन का पार्ट है, इसको रखेंगे। अब डी ने कहा कि मैं अपने हिस्से का दो भाग करूंगा, आधा हिस्सा आ से लूंगा और आधा हिस्सा बा से लूंगा, लेकिन सा से नहीं लूंगा, यह शर्त है। तो हम यहाँ लिखेंगे half of D share, D के हिस्से का आधा भाग कितना हुआ, तो एक बटे पाँच को एक बटे दो से मल्टीप्लाई कर दो, तो ये हो गया एक का ऊपर एक से करेंगे तो एक आएगा, पाँच का दो में करेंगे तो दस आएगा, एक बटे दस हो गया। इसका मतलब ए ने ये कहा कि मैं आधा भाग दूंगा तो यानी ए में से आधा निकलेगा, बी ने कहा मैं भी आधा ही दूंगा तो बी में से भी एक बटे दस निकलेगा। तो इस प्रकार से डी के हिस्से का आधा एक बटे दस हुआ, तो दूसरा भाग भी एक बटे दस ही होगा। तो यहाँ पर लिखेंगे एज न्यू रेशो, ए का नया भाग, नया अनुपात, पाँच बटे दस पुराना है ए का हिस्सा, उसमें से एक बटे दस निकल जाएगा, क्योंकि मिस्टर ए ने कहा कि मैं अपने हिस्से का आधा भाग दूंगा, क्योंकि दस दस बराबर है तो इसका लघुत्तम दस ही होगा। पाँच का एक से सीधा माइनस होगा, कोई लघुत्तम यहाँ पर नया नहीं आएगा। जब ये दोनों बराबर हों तो यही लघुत्तम होते हैं और ये ऊपर की संख्याएं आपस में ऐसे ही माइनस हो जाती हैं। पाँच में से एक निकाल देंगे तो चार बटे दस होगा।
बीज न्यू रेशो, बी का हिस्सा पुराना तीन बटे दस है, तो तीन बटे दस में से एक बटे दस घटेगा तो लघुत्तम दस होगा। तीन में से एक घटाते हुए दिखाएंगे तो दो बटे दस होगा। जो सी है इसका हिस्सा एक बटे कितना है सी का, सी का तो दो बटे दस है, तो सी का दो बटे दस ही रहेगा, इसमें किसी प्रकार की छेड़खानी नहीं करनी है। जो डी है वो एक बटे पाँच के लिए आया है, लेकिन क्योंकि सबके नीचे दस हो रहा है, यहाँ भी दस, यहाँ भी दस, यहाँ भी दस, ये दस कट सकते हैं, बराबर की संख्याओं में है ये कट जाएंगे, दो दूनी चार, दो पंजे दस, अब इसके आगे नहीं कटेगा, दो एक कम दो, दो पंजे दस, ये भी कट जाएगा, दो एक कम दो, दो पंजे दस। अब सबके नीचे पाँच मौजूद है, यहाँ भी पाँच, यहाँ भी पाँच, यहाँ भी पाँच, यहाँ भी पाँच, ये इतना छोटा हो जाना चाहिए दोबारा कटने लायक ना हो, तब ये अनुपात बन जाता है। तो इसका मतलब है न्यू रेशो अब रेडी हो चुका है। टू वन वन वन, तो यहाँ पर रेशो बनेगा टू वन वन और वन, ये नया अनुपात है। इस प्रकार से टू वन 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 का रेशो हुआ। तो इसको चेक करते हैं, नया अनुपात टू वन वन वन, यहाँ आप देख रहे हैं इस वक्त आपकी स्क्रीन पर यह भी आंसर रेडी हो चुका है। तो इस प्रकार से क्वेश्चन नंबर वन समाप्त हो गया। अगली प्रॉब्लम हमारा क्वेश्चन नंबर सेकंड है। आप देख रहे हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड आपकी स्क्रीन पर मौजूद है। पहले हम इसको पढ़ेंगे। यहाँ लिखा है नया अनुपात ज्ञात कीजिए और लाल नीला साझेदार हैं, उन्होंने पीला को एक बटे चार का हिस्सेदार बनाया। भविष्य में लाल और नीला का अनुपात टू और वन होगा, यानी जो भी कमाई होगी उसमें एक बटे चार भाग तो पीला को मिलेगा, बाकी जो बचेगा उसमें लाल और नीला हिस्सेदार बनेंगे। लाल को एल कोड कर देंगे, नीला को एन कोड कर देंगे और पीला को पी कोड कर देते हैं। इससे हमें आसानी होगी। इसके बाद बी और सी करेंगे, पहले हम ए पार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर टू, यहाँ से शुरू करेंगे। Let total share of the firm equal to one. ये हम तभी करेंगे जब पुराने साझेदारों के बारे में ये ना कहा गया हो कि नए साझेदार को पुराने साझेदार अपने हिस्से में से इतना इतना देंगे। तो जब ऐसा कुछ नहीं कहा गया होता है तो हम पूरे फर्म का एक हिस्सा मान लेते हैं वन, और उस उस हिस्से वन में से हम नए साझेदार का हिस्सा घटा के जो अनुपात दिया होता है उसमें मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो इसका मतलब ये होता है कि जो भी कमाई होगी उसमें से नए साझेदार को देने के बाद जो बचेगा वो पुराने साझेदार लोग आपस में बांट लेंगे। तो इस प्रकार से यहाँ पर टोटल फर्म का हिस्सा वन हमने मान लिया। तो रिमेनिंग शेयर क्या होगा? रिमेनिंग यानी शेष भाग, इसमें से हम नए साझेदार का हिस्सा घटाते हैं। तो नया साझेदार इसमें जो पीला आ रहा है वह एक बटे चार भाग के लिए आ रहा है, तो एक बटे चार घटाएंगे तो चार एक कम चार, चार में से एक घटाए तो तीन, तो ये तीन बटे चार हो गया। अब तीन बटे चार की जो मल्टीप्लाई है हम लाल और नीला का जो टू और वन का रेशो दिया है उसमें करेंगे। तो यहाँ पर लाल को हमने एल कोड किया है, तो एल से न्यू रेशो यानी एल का नया हिस्सा, नया अनुपात, तीन बटे चार की मल्टीप्लाई टू और वन का इनका रेशो है तो टू और वन का टोटल करेंगे तो थ्री होगा, यानी दो और एक को जोड़ेंगे तीन होगा, दो बटे तीन और एक बटे तीन पढ़ेंगे तो हम लाल वाले में दो बटे तीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा छः बटे बारह। देखिए आप ध्यान से, एल के बाद जो नीला है N, N's new ratio equal to इसी तीन बटे चार की मल्टीप्लाइकेशन हम नीला वाले के एक बटे तीन से करेंगे तो ये तीन बटे बारह हो जाएगा। और जो पीला न्यू पार्टनर है वह नया पार्टनर है, उसका हिस्सा है पीज शेयर, पी का हिस्सा वन अपॉन फोर के लिए वो आ रहा है, तो इसको हम काट के आप छोटा कर सकते हैं, दो तीन या छः या तीन से कर सकते हैं, तीन दूनी छः, तीन चौक बारह, तो यहाँ दो हो जाएगा, ये भी कट जाएगा उसी संख्या से, क्योंकि हम एक ही गिनती से काटेंगे, वही गिनती हमारी सबसे कटनी चाहिए। यानी अगर हमने दो से शुरुआत की है, दो से ही ये सब कटने चाहिए। अगर तीन से काटेंगे तभी ये तीन से कटना चाहिए। अब यहाँ पर मैंने तीन से एक बार काटने की कोशिश की, लेकिन अब यहाँ देखने वाली बात ये है कि ये आगे दो से काटा गया तो नहीं कटा, सही नहीं कटा, क्योंकि दो से ये तीन नहीं कटेगा। तीन से अगर हम काटते हैं तो तीन से बड़े प्यार से कट जाएगा। तीन दूनी छः, तीन चौक बारह। ट्राई हम हर एक नंबर से करेंगे, लेकिन जो नंबर सक्सेसफुल होगा उसी को ही अप्लाई कर देंगे। अब ये तीन से ये सारा कट जाएगा, ये दोनों तीन से कट जाएंगे। तीन दूनी छः, दो आया, तीन चौक बारह, तीन एक कम तीन और तीन चौक बारह। अगर हम दो से ट्राई करते तो दो तीन या छः, ये तो कट जाता, लेकिन ये नहीं कटता, इसलिए दो वाला नंबर फ्लॉप हो गया। अब सबके नीचे चार आ चुका है, यहाँ भी चार, यहाँ भी चार, यहाँ भी चार, तो अब ये नया अनुपात बड़े आराम से बन चुका है। New ratio two one one, two ratio one ratio one complete हो गया है। इसका आंसर चेक करने पर हमें पता चला ये है टू वन वन। अब आते हैं दूसरे भाग में। सचिन कपिल साझेदार हैं जो लाभ का बंटवारा तीन और दो के अनुपात में करते हैं। उन्होंने अनिल को तीन बटे सात हिस्से के लिए साझेदार बनाया, जो उसने दो बटे सात सचिन से और एक बटे सात कपिल से लिया। इसमें पहले ही कंफर्म कर दिया कि ये तीन बटे सात जो है दो भागों में बट गया, दो बटे सात और एक बटे सात। दो बटे सात तो सचिन देगा यानी तीन बटे पाँच में से, और एक बटे सात कपिल देगा यानी दो बटे पाँच में से। तो बहुत आसान हो जाएगा इसमें सोल्व करना। पार्ट सेकंड, इसका पार्ट सेकंड है और ये इसका पार्ट फर्स्ट है। इसको ए बी सी के नाम से भी डाल देंगे। बुक में ए बी सी डला हो या वन टू थ्री डला हो, जो डला हो आप वही डालेंगे। सबसे पहले यहाँ लिखेंगे सचिन और कपिल का हिस्सा, सचिन एंड कपिल, इनका हिस्सा पुराना तीन और दो है, और जो न्यू पार्टनर आ रहा है मिस्टर अनिल, तो अनिल का हिस्सा है तीन बटे सात, अनिल है तीन बटे सात। ये दो भागों में बट गया, दो बटे सात और एक बटे सात। दो बटे सात तो हम सचिन से लेंगे और एक बटे सात अनिल से लेंगे। तो यहाँ पर सचिन का नया हिस्सा कितना होगा, सचिन्स न्यू शेयर, सचिन का नया हिस्सा क्या होगा? सचिन के तीन बटे पाँच में से ये इसके दो भाग हो गए। पहला भाग तो हो गया दो बटे सात और दूसरा भाग हो गया एक बटे सात। तो दो बटे सात तो हम सचिन में से माइनस करेंगे और एक बटे सात यहाँ पर कपिल में से माइनस करेंगे। तो अब ये वाला माइनस करेंगे दो बटे सात। इन दोनों का जो लघुत्तम है, अगर हम सात का पहाड़ा पढ़े, सात दूनी चौदह, तो पाँच का पहाड़ा चौदह में नहीं आता है। सात पत्तियाँ इक्कीस भी नहीं आता, सात चौक अट्ठाईस नहीं, सात पंजे पैंतीस, पैंतीस आता, क्योंकि पैंतीस सात से भी कट जाएगा और पाँच से कट जाएगा। ऐसी छोटी से छोटी संख्या जो दोनों से कट जाए वही लघुत्तम है। तो इनका लघुत्तम पैंतीस हुआ। पाँच सत्ते पैंतीस सात आया, उस सात की मल्टीप्लाई तीन में करेंगे, सात तिया इक्कीस माइनस सात पंजे पैंतीस पाँच हुआ, पाँच दूनी दस, ये हो गया इक्कीस में से दस को घटाएंगे तो ग्यारह बटे पैंतीस हो गया। अब हम कपिल का हिस्सा निकालेंगे। कपिल्स न्यू शेयर, कपिल का नया भाग कितना होगा? दो बटे पाँच है कपिल का पुराना हिस्सा, उसमें से एक बटे सात ये माइनस होगा, तो इसका लघुत्तम भी पैंतीस ही आएगा। पाँच सात पैंतीस, सात दूनी चौदह माइनस सात पंजे पैंतीस, पाँच एक कम पाँच, तो ये हो गया नौ बटे पैंतीस। और जो इसमें अनिल है जिसका हिस्सा तीन बटे सात है, अब क्योंकि सबके नीचे हमें पैंतीस लाना है, यहाँ पर पैंतीस लाना है, तो पैंतीस लाने के लिए हमें सात में किसकी मल्टीप्लाई करेंगे, तो सात से हम पैंतीस को डिवाइड करेंगे, सात पंजे पैंतीस पाँच आया, तो इसका मतलब हम पाँच से मल्टीप्लाई करेंगे, तो पाँच से ऊपर और नीचे दोनों जगह करेंगे, तो सात पंजे पैंतीस हुआ, पाँच तिया पंद्रह हुआ, तो ये हमारा सब जगह पैंतीस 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 आया। तो इस प्रकार से हमारा न्यू रेशो रेडी हो चुका है। यहाँ पर ग्यारह नौ और पंद्रह, ग्यारह अनुपात नौ अनुपात पंद्रह, ये अनुपात हमारा नया अनुपात है, यही हमारा जवाब है। अब इसका आंसर मिलाते हैं, ग्यारह नौ पंद्रह बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अब इसी वक्त हम अगला क्वेश्चन भी देख लेते हैं। के एल और एम साझेदार हैं जो तीन दो एक के अनुपात में लाभ हानि का बंटवारा करते हैं। इनका पुराना अनुपात तीन दो एक है।
उन्होंने एन को एक बटे आठ भाग के लिए हिस्सेदार बनाया है, साझेदार बनाया है। भविष्य में एम के अनुपात में कोई परिवर्तन नहीं होगा। एम यानी लास्ट वाला, तो लास्ट वाले के यहाँ से कुछ नहीं लिया जाएगा, जो भी हिस्सा बटेगा एक बटे छः का वो इन दोनों में बटेगा, तीन और दो में, यानी के और एल में बटेगा, लेकिन एम में कुछ नहीं बटेगा। क्वेश्चन आपने देख लिया है बाकायदे। अब इसका सॉल्यूशन करेंगे और स्टेप बाय स्टेप इसको चेक करेंगे। सबसे पहले के, एल और एम, ये पार्ट सी है, हम यहाँ लिखेंगे ओल्ड रेशो, पुराना अनुपात तीन, दो और एक है। ये है कौन? ये है के, एल और एम, ये तीन पार्टनर हैं। इन तीन पार्टनरों का हिस्सा है और इसमें एक न्यू पार्टनर जो आता है वह है एन। एन का हिस्सा एक बटे छः है। इन्होंने कहा कि मैं अपना हिस्सा इन दोनों से लूँगा लेकिन इससे नहीं लूँगा, तो इसका मतलब है इनके हिस्से के दो टुकड़े होंगे, एक तो तीन और दो का अगर टोटल करेंगे तो तीन बटे पाँच और दो बटे पाँच होगा। तीन दो का टोटल पाँच होता है, तो हम एक बटे छः के दो भाग करेंगे, एक तो तीन बटे पाँच और एक दो बटे पाँच करेंगे। तो जो मल्टीप्लाई करके आएगा उसको हम तीन बटे छः से घटाएंगे। तो सबसे पहले आप स्टेप्स इसका देखिए, यहाँ पर लिखेंगे के सैक्रिफाइस, के ने कितना सैक्रिफाइस किया, यानी के ने कितना कंट्रीब्यूट किया अपने हिस्से में से। तो के का जो हिस्सा है <clears throat> एक बटे छः को हम इन तीन और दो में बांटेंगे, तो अगर तीन और दो को अगर आप ध्यान देंगे तो इसके दो टुकड़े होंगे, एक तो तीन बटे पाँच और एक बटे दो, दो बटे पाँच होगा। तो हम पहले तीन बटे पाँच कर लेते हैं पहला हिस्सा, यानी के के हिस्से में, यानी के अपने हिस्से में से इतना बलिदान देगा, कितना देगा, तीन बटे तीस, तीन तिया तीन एकम तीन और पाँच छंग तीस, यानी मिस्टर के अपने हिस्से तीन बटे छः में से, अब तो के का हिस्सा पुराना तो तीन बटे छः ही पढ़ेंगे, तो के जो है तीन बटे छः में से तीन बटे तीस देगा। तो अब केज न्यू शेयर या न्यू रेशो तीन बटे छः पुराना है, उसमें से तीन बटे तीस घटाएंगे तो एलसीएम इसका जो है वह कितना होगा, तीस ही होगा।
गर्मी बहुत पड़ रही है। यहाँ पर लिखेंगे तीस, छः पंजे तीस, पाँच आया, पाँच तिया पंद्रह, माइनस तीस से कम तीस तो एक तिया तीन, तो ये हो गया बारह बटे तीस। ये के का हिस्सा है। ऐसे ही यहाँ पर एल, एल सैक्रिफाइस बिल्कुल सेम, एल ने कितना सैक्रिफाइस किया है? दो बटे पाँच, इसका दो बटे पाँच काटेंगे, यानी एक बटे छः को हम दो बटे पाँच से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा दो बटे तीस। तो ये किसमें से घटेगा? ये घटेगा दो बटे छः में से, केज न्यू शेयर मतलब L's new share, L's new share या न्यू रेशो कहिए, रेशो और शेयर एक ही है, न्यू रेशो। तो जो एल है उसका पुराना दो बटे छः है, पूरा दो बटे छः है, उसमें से ये दो बटे तीस घटेगा, तो दो बटे छः माइनस दो बटे तीस करेंगे तो इसका एलसीएम तीस ही आएगा, क्योंकि तीस जो है अपने आप से भी कटेगा और छः से भी कट जाएगा। तो छः पंजे तीस, पाँच आए, पाँच दूनी दस, और तीस एक कम तीस एक आया, एक दूनी दो, तो ये हो गया आठ बटे तीस। जो एम है, एम का हिस्सा इन्होंने कहा परिवर्तित नहीं होगा, तो एम का हिस्सा होगा कितना? एम का पुराना हिस्सा एक बटे छः है। अब ध्यान देंगे, अगर एम का हिस्सा एक बटे छः है तो एक बटे छः रखेंगे, और जो एन आ रहा है न्यू पार्टनर उसका हिस्सा भी एक बटे छः ही है। इसको काट के देखते हैं, एक ही नंबर से सब नंबर कटने चाहिए। के का न्यू रेशो है बारह बटे तीस, इसे दो से काटेंगे तो ये बन जाएगा छः बटे पंद्रह, दो छंग बारह, दो पंद्रह हमें तीस, यानी पंद्रह हो जाएगा। इसको काटेंगे तो ये होगा दो चौक आठ, और ये भी पंद्रह हो जाएगा, चार बटे पंद्रह। लेकिन अभी ये बराबर नहीं हो पाया है। क्यों नहीं हो पाया है? क्योंकि इसके पीछे का लॉजिक ये है कि ये पंद्रह नहीं बन पाएगा। यहाँ आपको रेशो चेक करना सीखना होगा। अब आपने देखा छः बटे पंद्रह, चार बटे पंद्रह, यहाँ जबकि एक बटे छः है, यहाँ एक बटे छः है, तो इसका मतलब ये है कि ये कट नहीं पाएंगे। इसका मतलब इनको यही नंबर रखना पड़ेगा, बारह बटे तीस, आठ बटे तीस ये हमें नहीं रखना है, इसको अब आगे नहीं काटेंगे। इस प्रक्रिया को भी आपको समझना ज़रूरी है, क्योंकि अगर हम यहाँ पंद्रह रखेंगे तो ऐसी कौन सी गिनती है जिससे हम मल्टीप्लाई करेंगे ऊपर और नीचे का तो पंद्रह आएगा। तो ऐसी कोई सम संख्या ऐसे नहीं मिलेगी, पॉइंटों में मिल जाएगी। तो उससे बेहतर ये है कि पॉइंटों में न जाइए। सबके नीचे तीस आ रहा है, यहाँ भी तीस है, यहाँ भी तीस है, तो इनको भी तीस लाने की कोशिश कीजिए। इनको तीस लाने के लिए हमें किससे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा? पाँच से। छः पंजे तीस, तो ऊपर भी पाँच से करिए, पाँच एक कम पाँच, पाँच बटे तीस हो गया। ऐसे ही इसको करेंगे सेम टू सेम, ये भी पाँच बटे तीस हो जाएगा। अब यहाँ ध्यान से देखेंगे तो सबके नीचे तीस आ गया, यहाँ भी तीस, यहाँ भी तीस, यहाँ भी तीस, यहाँ भी तीस। इसका मतलब है कि न्यू रेशो जो हमारा है वह हो चुका कंप्लीट, बारह आठ पाँच पाँच। यहाँ लिखिए बारह आठ पाँच पाँच। इसको हमने यहाँ इसलिए करा ताकि आप भी कभी कोशिश करें तो यह कंपेयर ज़रूर करिए, जिससे आपको पता चले कि हम रेशो किस तरह से निकालते हैं और कैसे हमें अड़चने होती हैं। आंसर मिलाते हैं बारह आठ पाँच पाँच, ये हमारा सॉल्यूशन है। और यहाँ पर आपने क्वेश्चन नंबर सेकंड को बड़ी आसानी से अनुपात निकालना सीख लिया है। इस प्रकार से हमारा क्वेश्चन नंबर सेकंड कंप्लीट हुआ। ज़्यादा समय न वेस्ट हो इसलिए इस वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। आज की वीडियो पार्टनरशिप सेकंड की है। अगर आपको अच्छी लगी हो तो इसको लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करिएगा। चैनल पर अगर आप नए हैं तो इस वीडियो को सब्सक्राइब भी करिए, इस चैनल को सब्सक्राइब करिए और लेटेस्ट अपडेट्स कंटिन्यू लेते रहिए। यह वीडियो और ये चैनल सिर्फ आपके लिए ही है, आपकी सफलता ही हमारा परम उद्देश्य है। हम यही लक्ष्य लेकर चल रहे हैं कि जो भी स्टूडेंट हमारे चैनल पर आए, यूपी बोर्ड का हो, पंजाब बोर्ड का, हरियाणा बोर्ड, जो भी कॉमर्स का स्टूडेंट है वह सफल हो। असफलता की कोई गुंजाइश है ही नहीं, क्योंकि अभी हाल ही में जो यूपी बोर्ड का हमारे यहाँ का रिजल्ट आया गाजियाबाद का, बिल्कुल बेहतरीन रहा। हमारे coaching centre Dheeraj sir commerce classes का रिजल्ट बिल्कुल बेहतरीन रहा, हंड्रेड परसेंट रिजल्ट रहा, यानी कोई स्टूडेंट फेल नहीं हुआ, जिसमें छः स्टूडेंट टॉप रहे हैं जिनकी फ़ोटो कोचिंग सेंटर के बाहर लगेगी। इसी प्रकार से बने रहिए हमारे साथ और वीडियो अपने सभी फ्रेंड्स को शेयर कीजिए। इसी कामना के साथ इस वीडियो को समाप्त करते हैं। फिर लेकर आएंगे ऐसी वीडियो इसी चैप्टर से रिलेटेड होगी जो होगी आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण। अब हम जो वीडियो बना रहे हैं चैप्टर वाइज बना रहे हैं और आप चैप्टर वाइज ही देखिए, part one two three four five इस तरह से बना रहे हैं। जो चैप्टर जिस पार्ट में समाप्त हो जाएगा फिर वो वहीं रुक जाएगा, उसके बाद अगला चैप्टर चालू होगा। तो अब हमारा जो वीडियो, जो चैप्टर हमारा फर्स्ट था यानी कि एडमिशन, उसमें इंट्रोडक्शन ऑफ पार्टनर, उसकी वीडियो अपलोडेड हो चुकी, ख़त्म हो गया। अब चैप्टर सेकंड स्टार्ट हो गया है। चैप्टर सेकंड में शुरू में बच्चों ने बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम पूछी है रेशो निकालने की। वाकई में सवाल में रेशो निकालने के बारे में ही कहा गया है। तो उसी प्रकार से हमने शुरू से ही, स्टार्टिंग से ही पार्ट वाइज यानी part one two three four इसी तरह हम सॉल्व करके आपको सॉल्यूशन देंगे और आप वीडियो को अंत तक देखा कीजिए और वीडियो को समझने की कोशिश कीजिए। वीडियो में कोई दिक्कत अगर आती है तो आप व्हाट्सअप नंबर पे हमारे ज़रूर कॉल कीजिए या अपनी प्रॉब्लम शेयर कर सकते हैं। व्हाट्सअप नंबर आप प्लेलिस्ट में अबाउट में जाके देख सकते हैं। फिर लेकर आएंगे आपकी खास वीडियो। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।